समाजिक परिवर्तन M.N.C. निवास ने एक किताब लिखी थी Social Change in Modern India आपने Social Change in Modern India में संस्कृति करण के बारे में बताया आपने बताया साथी साथ आपने एक किताब और लिखी थी Religion and Society Among the Cooks of South India आपने बताया था कि जो कुर्ग लोग हैं South India में वो ब्रामणों के नियमों का विश्वासों का अनुसरन कर रहे हैं कही न कही स्टार्टिंग में M.N.C. डिवास ने संस्कृति करण को ब्रामणी करण ब्रामणी करण की पक्रिया बोला था लेकिन जब उन्होंने देखा सिर्फ लोग ब्रामण जाती को अनुसरन नहीं कर रहे हैं बलकि अनेक दुजजातियों को जिसमें शक्त्रिये वैशे इनका अनुसरन कर रहे थे ताम इन्होंने ब्रामणी करण के स्थान पर इसको संस्कृति करण की प्रक्रिया बताया देखे, संस्कृति करण की प्रक्रिया क्या है? एमनुशे निवास ने इसको परिभर्चिक करते हुए लिखा भी है, जब कोई निम्न हिंदु जाती, जन्जाती, अत्वा समू प्राय उच यद्वी जन्जाती, जुईच जाती की दिशा में अपने विचार, रहन सेहन, भोजन त्याग दिया, शराब व्रती को त्याग दिया, वो उच ब्रामनों की तरह जन्यों धारन करना, धार्मिक ग्रंतों का पार्ट करना, उनी की तरह शाकाहली भोजन करना, पूजा पार्ट करना, माला फेडना, इस तरह कर लेने अगे, और वो उनके कीछे कारण था, वो इसको इसलिए कर रहे थे कि वे दिखाने का प्रयास कर रहे थे कि हम भी उच्छ या द्विज जातियों से हैं। ऐसा माना जाता था दक्षिन भारत ने छुआ छूत या इस तरह की दुर्भामनाई बहुत जाता व्याग थी। जिस कारण लोगों ने भार्मनों की तरह अनेक द्विज जातियां। जिखाया कि हम भी इन ही जातियों से हैं। जाता है या बदलने का प्रयादन करता है तो समाजिक परिवर्तन की इस प्रक्रिया को संस्कृति करण की अबधाना कहा जाता है। बचो मैंने आपको संस्कृति करण पढ़ाया था। इसी में आगे एक next question आता है संस्कृति करण की विशेष्टा है। यानि mean characteristics of Sanskritization। संस्कृति करण की विशेष्टाओं में अगर हम बात करें तो पहली विशेष्टा है संस्कृति करण का संबन निम्ध जातियों से हैं। देखें उसी प्रक्रिया को समाजिक परिवर्दन की हम उसी प्रक्रिया को संस्कृति करण केंगे जिसमें निम्ध जातियां उच जातियों का अनुसरण करती हैं। बहुत सी जगह जो हमने देखा हैं, बहुत से लोग आरश्ण का लाभ उक्साने के लिए अपने आपको निम जाती दर चाते हैं, तो उसको संस्कृति करण नहीं, वी संस्कृति करण या असंस्कृति करण की प्रक्रिया कहेंगे. नेक्स इसमें हैं संस्कृति करण समाजिक गतिशिर्ता को प्रकट करने वाली प्रक्रिया हैं. मैंने आपको समाजिक गतिशिर्ता में बताया था, जब एक पधिया प्रस्थती से, दूसरे पधिया प्रस्थती में कोई भी परिवर्तन होता है, तो उसे हम कहते हैं समाजिक ग पुद्धा राहन सेहन नियम विश्वास को अपनाती हैं और अपना लेती हैं और दावा करती हैं कि वो उच जाती हैं तो उनके पद और प्रसती दोनों परिवर्दित हो जाते हैं इसी फिरकार इसमें है संस्कृति करण केवल हिंदू जातिय तक सिमत ही नहीं है संस्कृति करण केवल अब हिंदू जातिय तक सिमत नहीं है ये अर्दे जंजातिय जंजातिय समोब्य भी भो मात्रा में ये प्रक्रिया देखी गई है बहुत सारी जंजातियों ने उच जातियों के तरह रहना, बोलना, खाना, पीना, सीख लिया है तो इसको सिर्फ हिंदू जातिय से इसका सम्बन नहीं है, जंजातियों से भी इस प्रक्रिया का सम्बन है इसी प्रकार बचो संस्कृति करण का सम्बन किसी एक व्यक्ति या परिवार से नहीं होता यदि कोई एक व्यक्ति या उसका पूरा परिवार उच जाती की दिशामरे रहन सेंग वेश बुशा धारन करता है या ऐसा प्रिटेंड करता है भाना करता है तो उसे हम संस्कृति करण नहीं कहेंगे इसका संबन पूरे एक संहो से है जब पूरे संहो के द्वारा उच जातीयों का अनुसरन खरा जाता है रहन सेंग वेश बुशा इन सब को अपनाया जाता है तो परिवर्तन की इस प्रक्रिया को हम संस्कृति करण कहेंगे मात्र एक व्यक्ति या परिवार को अपना लेने से उस प्रक्रिया को हम संस्कृति करण नहीं कहेंगे इसी प्रकार ये है संस्कृति करण के कई आदर्ष हो सकते हैं इसी प्रकार खानपांग में मासाहारी भोजन को त्यागना एक आदर्ष नहीं है कई आदर्ष हो सकते हैं नेट्स है इसमें सलस्कति करन एक सार्भोमिक प्रक्रिया है शू में जब M.N. शिनिवास ने दक्षिन भारत में इस प्रक्रिया का अध्यान किया था तो उन्होंने सोचा था कि ये सर्फ दक्षिन भारत में है लेकिन जब इस प्रक्रिया का प्रसार प्रचार हुआ तब पता चला ये पूरे भारत में इस प्रक्रिया का प्रचलम है मात दक्षिन भारत तक सिमत नहीं थी जब ये धीरे धीरे निकल कर आई तो उत्तर भारत, मध्य भारत सभी जगे इस प्रक्रिया को देखा गया इसलिए इसे एक सारभोमिक प्रक्रिया भी बोला जाता है नेक्स इसमें है योगेन सिंग ने इसे अग्रीम समाजी करण डोक्टर योगेन सिंग थे उन्होंने समाशास के बहुत विद्वजन है वो आपने संस्कृति करण को अग्रीम समाजी करण भी कहा है अग्रीम समाजी करण उन्होंने इसलिए कहा है कि कई बार व्यति चाहते हैं, सीखते हैं, आशा करते हैं इसलिए डोक्टर योगेंदर सिंग ने इस प्रक्रिया को अग्रीम समाजी करण से भी बताया है साथी साथ इसलिए बहुत सारी और भी विशेष्टाय हैं, जैसे उनके द्वारा सब कारे करना, धामे करम कांडों को करना इसी प्रकार समाजी करती शीर्ता को दर्शाने वाली ये प्रक्रिया मात्व, समाजी करती शीर्ता पत्के परिगर्तन के साथ सार व्यक्ति के पूरे संभू को उपर उठाने में सफल हो जाती है तो इस प्रकार संस्कृतिकरंट और ये संस्कृतिकरंट ती विशेष्टा है बच्चों में इसी प्रकार आपको वीडियो के महध्यम से सारे चैप्टर्स जतनी पॉसिबिल्टीज होगी क्योंकि मुझे में से लेके बीए तक सब पढ़ाना है मैं कोशिश करके आपको भेज दी रहूँगी साथ ही साथ जो मैंने आपकी वाट्सेप ग्रूप बनाए है उसमें इसका आंसर और कोशन भी मैं आपको भेजूँगी तो आप तच में रहिएगा और बहुत अच्छे से पढ़िएगा मेरी वीडियो को सब्सक्राइब इसलिए कर दीजेगा क्योंकि जैसे भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँगी तो रहां आपको नॉटिफिकेशन मिल जाएगा ऐसे ही हम मिलते रहेंगे टेक क्यार और गुड़ बोई